अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। परम पिता परमात्मा संपूर्ण मनुष्य आत्माओं व संपूर्ण प्रकृति के परिवर्तन करता है और इसीलिए वह हम आत्माओं की दृष्टि, वृत्ति, कृति, स्मृति सभी को परिवर्तन करने के लिए ज्ञान व शक्ति प्रदान करते हैं। परंतु क्या कारण है कि परमात्मा की मदद के बावजूद मनुष्य आत्माएं स्वयं को परिवर्तन करने में असमर्थ महसूस करती हैं? इस कारण और निवारण को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से जानेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
तो सब आज हम बात करेंगे 27 अप्रैल 1983 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है दृष्टि तथा वृत्ति परिवर्तन के लिए युक्तियाँ। परमात्मा कहते हैं कि पुरुषार्थी शब्द में सारा ज्ञान समाया हुआ है। पुरुषार्थी अर्थात पुरुष अर्थात रथी। किसका रथी है? किसका पुरुष है? इस प्रकृति का मालिक अर्थात रथ का रथी। एक ही शब्द के अर्थ स्वरूप में स्थित हो जाओ तो क्या होगा? सर्व कमजोरियों से सहज पार हो जाएंगे।
बहुत सुंदर अर्थ है पुरुषार्थी। जो पुरुष इस रथ पर है वो इसका मालिक है। अगर ये स्मृति रहती है तो वो आत्मिक स्थिति स्वतः बन जाती है, क्योंकि मैं पुरुष आत्मा हूँ और ये शरीर रथ है। जब आत्मिक स्थिति बन जाती है तो कर्म इंद्रियों पर कंट्रोल आ जाता है। यही सहज पुरुषार्थ है। परमात्मा कहते हैं इसी एक पुरुषार्थी शब्द में सारा ज्ञान समाया हुआ है।
जी।
अगर कोई अर्थ स्वरूप में स्थित होकर के रहता है तो आत्मिक स्थिति बन जाती है। देह अभिमान से वो किनारा हो जाता है, देहमान पर उसकी जीत हो जाती है और परमात्मा की याद उसको स्वतः बनी रहती है। इसलिए परमात्मा कहते हैं ये पुरुषार्थी शब्द अनेक अर्थों से बहुत संपन्न है। इस पुरुषार्थी शब्द को यथार्थ रीति से समझ करके उसी स्वरूप में स्थित रहने का अभ्यास करो।
परमात्मा कहते हैं कि पुरुष प्रकृति के अधिकारी है, न कि अधीन है। रथी रथ को चलाने वाला है, न कि रथ के अधीन हो चलने वाला। अधिकारी सदा सर्वशक्तिवान, बाप की सर्वशक्तियों के अधिकारी अर्थात वर्षे के अधिकारी वह हकदार हैं। सर्वशक्तियां बाप की प्रॉपर्टी हैं और प्रॉपर्टी का अधिकारी हर एक बच्चा है। यह सर्व शक्तियों का राज्य भाग्य परमात्मा सभी को जन्म सिद्ध अधिकार के रूप में देते हैं।
परमात्मा के द्वारा जो सर्व शक्तियों का अधिकार प्राप्त होता है, उस अधिकार को लेने की विधि हमारी यथार्थ होनी चाहिए। और वो विधि परमात्मा बता रहे हैं कि पुरुष इस प्रकृति का मालिक है। जब वो मालिकपन की स्मृति में रहता है कि रथ को मुझे चलाना है, रथ मुझे नहीं चलाए, माना ये शरीर की कर्मेंद्रियां आत्मा को अपने अधीन न बना ले, हम अधिकारी बनकर के अगर इन कर्मेंद्रियों को चलाते हैं, इस रथ को यूज करते हैं, तो हम अधिकारी परमात्मा के वर्षे के बन जाते हैं।
हम्म।
और वर्षा क्या है? सर्वशक्तियां हैं। परमात्मा सर्वशक्तिवान है, सर्वसमर्थ है। तो हम उसके बच्चे जब अधिकारी स्वरूप में स्थित रहते हैं तो उसके वारिस बन जाते हैं।
जी।
वो सर्व शक्तियां हमें अपने आप प्राप्त होने लगती हैं। तो परमात्मा कहता है जिसके पास सर्व शक्तियां हैं, जो परमात्मा के वर्षे का अधिकारी है, वो कभी भी किसी के अधीन नहीं हो सकता। कोई भी कर्म इंद्रिय उसको अधीन नहीं कर सकती। आज जितनी भी बुराइयां आ रही हैं, विकार उत्पन्न हो रहे हैं, उसका कारण है अधीनता। कहता है मैं चाहता नहीं हूँ, मेरे से ऐसा हो गया। तो परमात्मा हम बच्चों को पुरुषार्थी शब्द के अर्थ स्वरूप में स्थित करा करके इन विकारों पर, इन कर्मेंद्रियों पर हमें जीत प्राप्त कराना चाहते हैं।
जी।
और उसके लिए कहते हैं तुम सर्वशक्तिमान के बच्चे वारिस हो, उन उस वर्षे के अधिकार से आप अपने कर्मेंद्रियों पर कंट्रोल करो, अधिकारी बन करके रहो तो ये कर्मेंद्रियां आपके अधीन हो जाएंगी।
परमात्मा कहते हैं कि चारों ही प्राप्तियों की प्राप्ति स्वरूप आत्माएं कमजोर हो सकती हैं। क्या यह चार प्राप्तियां संभाल नहीं सकते हैं? कभी तिलक मिट जाता, कभी तख्त छूट जाता, कभी ताज के बदले बोझ उठा लेते, व्यर्थ ककपन की टोकरी उठा लेते। नाम स्वराज्य है लेकिन स्वयं ही राजा के बदले अधीन प्रजा बन जाते। ऐसा खेल क्यों करते हो?
अगर ऐसा ही खेल करते रहेंगे तो सदा के राज्य भाग्य के अधिकार के संस्कार अविनाशी कब बनेंगे?
परमात्मा कहते हैं, आप बच्चे मेरे स्वराज्य अधिकारी आत्माएं हो। स्वराज्य अधिकारी आत्मा के पास एक तिलक अविनाशी लगा हुआ है, आत्मिक स्वरूप का, प्योरिटी का, पवित्रता का ताज और जवाबदारी का ताज है और परमात्मा के दिल का तख्त है। तो आप स्वराज्य अधिकारी बच्चे इन विशेषताओं से संपन्न हो। जब ताज, तख्त, तिलक सदा कायम रहेगा तब आपका स्वराज्य ठीक चल सकेगा। अगर एक भी चीज़ की विस्मृति हो गई तो आप स्वराज्य अधिकारी बन करके नहीं रह सकते।
परमात्मा ने कहा कि जो अपने आदि संस्कार अविनाशी नहीं बना सकते वह आदिकाल के राज्य अधिकारी कैसे बनेंगे? अगर बहुत काल के योद्धेपन के ही संस्कार रहे, अर्थात युद्ध करते करते समय बिताया, आज जीत कल हार, अभी अभी जीत अभी अभी हार, सदा के विजयीपन के संस्कार नहीं, तो इसको क्षत्रिय कहा जाएगा या ब्राह्मण? ब्राह्मण सो देवता बनते हैं, क्षत्रिय तो फिर क्षत्रिय ही जाकर बनेंगे।
वर्तमान समय परमात्मा पिता के द्वारा तीन धर्मों की स्थापना होती है। सबसे पहले हमें ब्राह्मण बनाते हैं संगम पर, ब्रह्मा मुख की संतान। फिर ब्राह्मण ही जाकर के देवता बनते हैं। तीसरा स्टेज क्षत्रिय धर्म की स्थापना होती है। तो परमात्मा कह रहे हैं जो बच्चे ब्राह्मण बनकर के आदि संस्कारों को इमर्ज रखते हैं, युद्ध नहीं करते लेकिन आदि संस्कारों को नेचुरल अपने जीवन में उतार लेते हैं, वो ब्राह्मण सो देवता बन जाते हैं।
जी।
और संगम पर जो युद्ध करते हैं, विकारों से युद्ध करते हैं, वो जैसे युद्ध करते करते यहाँ से जाते हैं, इसलिए उनके संस्कार क्षत्रियपन के होते हैं, युद्ध के संस्कार हैं। तो इस समय ही जिस प्रकार का आत्मा पुरुषार्थ करती है उसी प्रकार की पदवी सतयुग अथवा त्रेता की उसको प्राप्त होती है।
जी।
तो वर्तमान समय हम सतयुगी संस्कार, आदि संस्कार, दिव्य संस्कार अगर अपने जीवन में उतार लेते हैं, युद्ध नहीं करते विकारों से, बुराइयों से, युद्ध में हमारा समय नहीं जाता, हार नहीं खाते, कभी हार कभी जीत, कभी हार कभी जीत अगर हो रही है और आत्मा इस शरीर से छूट जाए, शरीर छूट जाए अगर उसका, तो उसको वैसा ही पद उसको मिल जाएगा, वो त्रेता में चली जाएगी, क्षत्रिय बन जाएगी। इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं आप अपने आदि अनादि संस्कारों को इमर्ज रखो और युद्ध करने की बजाय, योद्धा बनने की बजाय आप ब्राह्मण सो देवता के संस्कार इमर्ज करो।
जी। जी।
तो आप जब शरीर छोड़ें, इस अंतमति सो गति, जब ब्राह्मण आत्माएं संपूर्णता को प्राप्त होकर के इस शरीर से निकल के जाएंगी तो ब्राह्मण फरिश्ता बन करके देवता बन जाएंगे, और अगर युद्ध करते करते जाएंगे तो वही ब्राह्मण फिर क्षत्रिय बनेंगे।
हम्म, परमात्मा इसीलिए कहते हैं कि देवता की निशानी और क्षत्रिय की निशानी में देखो अंतर है।
यादगार चित्रों में उनको कमान दिखाया है, उनको मुरली दिखाई है। मुरली वाले अर्थात मास्टर मुरलीधर बन विकारों रूपी सांप को विषैले बनने के बजाय विष समाप्त कर शैया बना दी। कहाँ विष वाला सांप और कहाँ शैया। इतना परिवर्तन किससे किया? मुरली से। ऐसे परिवर्तन करने वाले को ही विजयी ब्राह्मण कहा जाता है।
वैसे भी कहते हैं मुरली की दो तीन विशेषताएं भक्ति मार्ग में गाई हुई हैं। एक तरफ मुरली की धुन पर गोप गोपियाँ डांस करती थी, मस्तानी हो जाती थी। दूसरी तरफ एक बांसुरी जो बजाते हैं ना, जिसको भी मुरली कहते हैं, वो सांपों को वश कर लेते हैं मुरली बजा करके, बीन कहते हैं।
हम्म, बीन जिसे कहते हैं।
उसके आधार से वो सांप इतना मस्त हो जाते हैं, डांस करना शुरू करते, फिर उनको पकड़ करके उसके दांत जहर के निकाल देते और फिर उनसे डांस कराते हैं।
हम्म।
तो परमात्मा कह रहे हैं कि वो भी मुरली की विशेषता है जो कहते हैं शेष सैया पर विष्णु चतुर्भुज का चित्र दिखाते हैं कि विष्णु जी शेष सैया पर, सांपों की सैया पर आराम से लेटे हुए, माना उसका विष उन्होंने समाप्त कर दिया।
जी। जी।
तो परमात्मा कहते हैं जिनके पास मुरली की शक्ति है, माना ज्ञान का अच्छा चिंतन है, श्री कृष्ण के समान उनके हाथ में बांसुरी है, और जो युद्ध करते करते जाते हैं उनके हाथ में तीर कमान है।
जी।
तो इसलिए वर्तमान समय जिसका मुरली से प्यार है, जो मास्टर मुरलीधर बन जाते, जीवन में उतार लेते हैं, उनके लिए संसार में कितना भी विषैला वातावरण है, कितने भी विकारी लोग हैं, उनके बीच में रहते हुए भी उसके प्रभाव में नहीं आते, उसको जैसे सैया बना करके आराम की स्थिति में रहते हैं।
परमात्मा कहते हैं कि अभी तक जबकि अपने संस्कारों को परिवर्तन करने की शक्ति नहीं आई है, विश्व परिवर्तक कब बनेंगे? अभी दृष्टा हो, दृष्टि द्वारा देखने वाले दृष्टा, दृष्टि क्यों विचलित करते? दिव्य नेत्र से देखते हो, वह इस चमड़ी के नेत्रों से देखते हो। दिव्य नेत्र से सदा स्वतः ही दिव्य स्वरूप ही दिखाई देगा। चमड़े की आंखें चमड़े को देखती, चमड़ी को देखना, चमड़ी का सोचना, यह किसका काम है? फरिश्तों का, ब्राह्मणों का, स्वराज्य अधिकारियों का।
परमात्मा हम बच्चों को दृष्टि, वृत्ति, स्मृति, संस्कारों को प्योर बनाने के लिए, बहुत स्वच्छ पवित्र बनाने के लिए बहुत कड़ी शिक्षाएं भी देते हैं और स्मृति दिलाते हैं कि जब आप अगर अभी भी संस्कार आपके विकारी पुराने इमर्ज होते रहते हैं तो विश्व परिवर्तन का कार्य आप कैसे कर सकेंगे। इतना बड़ा विश्व परिवर्तन का कार्य है और आप अपने ही संस्कारों को परिवर्तन करने में लगे हुए हैं।
जी।
इसके लिए दृष्टा बन करके इस दृष्टि से देखो, दिव्य नेत्र से आत्मा को देखने का अभ्यास करो।
दृष्टा की अगर दृष्टि चंचल होती है, किसी के देह को देख करके उसके विकारी संकल्प विकल्प चल जाते हैं, तो परमात्मा कहता है तुम दृष्टा बन करके नहीं देख रहे हो, तुम देह को, चमड़ी को देख रहे हो।
जी।
तो चमड़ी को कौन देखता है? न फरिश्ता देखता है, न ब्राह्मण देखते हैं, न कोई स्वराज्य अधिकारी आत्मा देखती है। इसलिए उसको खुद महसूस करना चाहिए। चमड़ी को तो देखने वाले वैसे कहते चमार होते हैं। तो परमात्मा हम बच्चों को कह रहे हैं आप तो आत्मा हो, आत्मा को देखने का अभ्यास करो। और आत्मिक दृष्टि से अगर किसी की दिव्यता को देखेंगे तो आपको कभी भी विकारी संकल्प स्वप्न नहीं आएंगे।
जी।
आपके संस्कार दिव्य और पवित्र बनते जाएंगे। इसलिए परमात्मा अपने बच्चों को संपूर्ण पावन बनाने के लिए, संस्कारों को दिव्य बनाने की बड़ी अच्छी विधि बताते हैं। जब किसी से आप मिलते हो, जब किसी से बात करते हो, तो उसके रूप को, उसकी देह को नहीं देखो, उसके अंदर जो चमकती हुई आत्मा है उस मणि को देखो, आपके संस्कार दिव्य बन जाएंगे, पवित्र बन जाएंगे।
परमात्मा कहते हैं कि सदैव हर एक नारी शरीरधारी आत्मा को शक्ति रूप, जगत माता का रूप, देवी का रूप देखना, यह है दिव्य नेत्र से देखना। कुमारी है, माता है, बहन है, सेवाधारी निमित्त शिक्षक है, लेकिन है कौन? शक्ति रूप। बहन भाई के संबंध में भी कभी-कभी वृत्ति और दृष्टि चंचल हो जाती है, इसलिए सदा शक्ति रूप है, शिव शक्ति है। शक्ति के आगे अगर कोई आसुरी वृत्ति से आते तो उनका क्या हाल होता है वह तो जानते हो ना।
यादगार में दिखाते हैं कि देवियों के सामने कोई आसुरी वृत्ति से भी आ गया तो कहते हैं देवियों ने उसको पैर के नीचे कुचल दिया।
जी।
इसलिए देवियों के जो ऐसे चित्र बनाते हैं जिनके हाथ में शस्त्र होते हैं, भाला होता है, तलवार होती है, और उनके पैरों के नीचे असुर होते हैं।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं कि जिस भी बहन को, जिस भी नारी को आप देखते हो, वो है कौन? वो आपकी बहन है, टीचर है, या नारी है, या उसके अंदर एक शिव शक्ति है। तो जब हमारी वृत्तियों में ये भावना रहती है, ये नारी नहीं लेकिन ये शिव शक्ति है, परमात्मा की संतान, ये पवित्र आत्मा है, ये जगत माता है। तो जगत माता है, देवी है, शिव शक्ति है, ये जब भावनाएं आपकी रहेंगी तो आपकी आसुरी वृत्तियां जो उसके प्रति गलत विचार उसके प्रति आ रहे हैं, दैहिक भावनाएं आती हैं, वो परिवर्तन हो जाएंगी।
जी।
तो परमात्मा अपने बच्चों की दृष्टि को, वृत्ति को, संस्कारों को दिव्य और पवित्र बनाने की युक्ति बताते हैं। वैसे भी देखो लौकिक में भी कोई माँ के साथ बच्चे का गलत संबंध नहीं बनता, उस भावना से भी वो नहीं देखता।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं आजकल भाई बहनों की दृष्टि, भाई और बहन की दृष्टि भी आपस में कभी-कभी खराब हो जाती है।
लेकिन मैं आत्मा भाई भाई हूँ और ये जो आत्मा है ये शिव शक्ति है, ये देवी है, जगतम्बा है। तो उस भावना से अगर आप देखेंगे तो आपको आसुरी विचार, जो गलत विचार उसके प्रति आ रहे हैं, वो आपके परिवर्तन हो जाएंगे।
जी।
और नहीं परिवर्तन होते हैं तो वो चित्र सामने रखो, देवी ने असुरों को पैरों के नीचे कुचल दिया।
हम्म।
तो आसुरी वृत्ति को बदल कुचला है, ऐसा नहीं कोई व्यक्ति को कुचल दिया। तो ये यादगार बहुत सुंदर बनाई हुई है,
परमात्मा कहते हैं कि माताएं व बहनें भी सदा अपने शिव शक्ति स्वरूप में स्थित रहें। मेरा विशेष भाई विशेष स्टूडेंट नहीं, वह शिव शक्ति है और आप महावीर हो। लंका को जलाने वाले पहले स्वयं के अंदर रावण वंश को जलाना है। महावीर की विशेषता क्या दिखाते हैं? वह सदा दिल में क्या दिखाता है? एक राम, दूसरा न कोई। चित्र देखा है ना? तो हर भाई महावीर है, हर बहन शक्ति है। महावीर भी राम का है, शक्ति भी शिव की है।
बहुत सुंदर यादगार चित्र तो बने हुए हैं।
जी।
परमात्मा सिर्फ भाइयों को ही शिक्षा नहीं दे रहे हैं, इन बहनों को भी ये स्मृति दिला रहे हैं कि तुम अपने शिव शक्ति स्वरूप में स्थित रहो। कभी भी किसी भाई को देख करके ये नहीं लगे कि ये तो मेरा स्पेशल भाई है, बड़ा सहयोगी है, बहुत स्नेही है। तो कहीं पर भी आकर्षित हो गई आत्मा, प्रभावित हो गई, तो कभी भी पवित्र जीवन जो होनी चाहिए जिस प्रकार की, वैसी नहीं बन सकती।
जी।
किसी आत्मा का प्रभाव भी मुझ आत्मा पर न पड़े, इसलिए दोनों को इस स्मृति में रहना है कि मैं अगर शिव शक्ति हूँ तो ये महावीर है, ये पांडव है। और महावीर की तो दो विशेषताएं बहुत अच्छी कही हुई हैं। एक तरफ महावीर को दिखाते हैं उसने अपनी पूंछ से सारी लंका को जला दिया, और दूसरी तरफ उससे पूछा गया आपके दिल में कौन है, तो उसने देख कर दिखा दिया कि मेरे दिल में राम बसता है।
जी। जी।
तो जिसके दिल में राम बसता है, जिसने रावण की लंका को जला दिया, तो आप महावीर बच्चे क्या रावण वंश को, जो अंदर रावण का वंश है, ईर्ष्या, द्वेष, नफरत, विकारी दृष्टि, वृत्ति, स्मृति, उस वंश को नहीं जला सकते? तो पहले अपने उस वंश को जलाओ और अंदर दिल में राम को बसा लो।
हम्म।
तो जब राम आपके दिल में बसेगा तो हनुमान जी के जैसे दिल में राम थे, ऐसे ही परमात्मा के शक्तियों के दिल में शिव है।
हम्म। जी।
तो शिव शक्ति हैं और आप पांडव हैं, महावीर हैं। तो इस स्मृति में अगर रहेंगे तो दोनों साथ रहते हुए, स्त्री पुरुष भाई बहन साथ रहते हुए भी अपनी दृष्टि को, अपनी वृत्ति को बहुत शुद्ध और पवित्र बना सकते हैं।
जी। बिल्कुल।
ये विधि है अपने पवित्रता की स्टेज को कायम रखने की।
बिल्कुल।
जो देह अभिमान में आकर के दृष्टि वृत्ति में विकारी ख्याल आते हैं, उन विकारी संकल्पों को, उन ख्यालातों को समाप्त करने की बहुत अच्छी विधि है।
परमात्मा हमसे कहते हैं कि सदा हर सेकंड शरीर में आत्मा को देखो, नज़र ही मस्तक मणि पर जानी चाहिए। तो क्या होगा? आत्मा आत्मा को देखते स्वतः ही आत्म अभिमानी बन जाएंगे।
है तो यह पहला पाठ ना, पहला पाठ ही पक्का नहीं करेंगे, अल्फ को पक्का नहीं करेंगे तो बेबादशाही कैसे मिलेगी?
यही पहला पाठ परमात्मा ने हमको पढ़ाया है कि आप एक आत्मा हैं, इसलिए जब कभी भी किसी से बात करो, किसी को देखो, तो ये अभ्यास करो कि ये तो मस्तक के बीच में चमकती हुई मणि है। आत्मा रूपी मणि को देखेंगे तो शरीर रूपी सांप नहीं दिखाई देगा।
जी।
अगर सांप को देखेंगे तो परमात्मा कई बार कहते हैं वो डस लेगा आपको।
हम्म।
उसके द्वारा ही कई प्रकार के उल्टे सुलटे विकल्प चलते हैं, संकल्प विकल्प उल्टे चलते हैं। आत्मा रूपी मणि को देखने का अभ्यास करो तो आत्मिक स्थिति माना अलफ का ज्ञान पहला ज्ञान है। जब अलफ का ज्ञान पक्का कर लिया, आत्मा का पाठ पक्का कर लेंगे तो बेबादशाही तो आपकी हो ही जाएगी। वर्षे के लिए जो अधिकार लेने की इच्छा रहती है कि मुझे बाबा का सारा वर्षा, सब शक्तियों का अधिकार संगम पर प्राप्त हो जाए, उसके लिए पहले इस अलफ का, आत्मा को देखने का पाठ पक्का करो। जितना आप आत्मिक स्थिति में रहेंगे उतना परमात्मा की सर्व शक्तियों के अधिकारी अलफ और बे की दोनों स्मृतियां स्वतः बनी रहेंगी।
परमात्मा कहते हैं कि सिर्फ एक बात की सदा सावधानी रखो, जो भी करना है श्रेष्ठ कर्म व श्रेष्ठ बनना है, तो हर बात में दृढ़ संकल्प वाले बनो। कुछ भी सहन करना पड़े, सामना करना पड़े, लेकिन श्रेष्ठ कर्म व श्रेष्ठ परिवर्तन करना ही है। इसमें पुरुषार्थी शब्द को अलबेले रूप से यूज नहीं करो। पुरुषार्थी हैं, चल रहे हैं, कर रहे हैं, करना तो है, यह अलबेलेपन की भाषा है।
कई बार जब कोई अलबेलेपन में इस भाषा का प्रयोग करता है कि मैं तो पुरुषार्थी हूँ, तो परमात्मा कहता है पुरुषार्थी कह करके कमजोर नहीं बन जाओ।
जी।
कोई भी अगर संस्कार स्वभाव पुराने जागृत हो रहे हैं तो पुरुषार्थी माना संकल्पों में दृढ़ता चाहिए।
जी।
कमजोर संकल्प अलबेलेपन के आते हैं कि मैं पुरुषार्थी हूँ इसलिए हमारे संकल्प विकल्प चलते हैं, इसलिए मेरे को ये आता है। परमात्मा कहते हैं आप अपनी दृढ़ता के संकल्प के आधार से पुरुषार्थ शब्द के यथार्थ अर्थ स्वरूप में स्थित होकर के इन बुराइयों पर विजय प्राप्त कर सकते हो। पुरुषार्थी पुरुषार्थी कर करके कमजोरियों का आह्वान नहीं करो।
हम्म।
कई लोग कमजोर होते हैं, कहते हैं क्या करूं अभी तो पुरुषार्थी हैं, अंत समय में पास हो जाएंगे।
जी।
परमात्मा कहता है ये अलबेलेपन की भाषा है, आप शक्ति स्वरूप बन करके दृढ़ संकल्प करो तो आपको सफलता मिल जाएगी, आप सदा संपूर्ण पवित्र बन जाएंगे। पवित्रता की स्टेज को संपूर्णता तक ले जाने के लिए हम सबको बहुत दृढ़ संकल्प करने की जरूरत है।
जी।
सिर्फ पुरुषार्थी कह करके अलबेले नहीं बनना है।
जी, और इसीलिए परमात्मा ने कहा कि दृढ़ संकल्प वाले बनो, परिवर्तन करना ही है, कल भी नहीं आज, आज भी नहीं अभी। इसको कहा जाता है महावीर राम के आज्ञाकारी। परमात्मा कहते हैं कि अटेंशन चेकिंग, यह डबल लॉक, याद और सेवा, यह दूसरा डबल लॉक सबके पास है ना, तो यह सदा डबल लॉक लगा रहे, दोनों तरफ लॉक लगाना।
अटेंशन और चेकिंग, याद और सेवा, ये डबल लाख और डबल तरफ लगा रहे, कहीं भी माया को आने का चांस ही नहीं मिलेगा।
जी।
कोई अटेंशन रखता है, अपनी चेकिंग करता है, बार बार चेक करता है, चेंज करता है, तो भी विजयी बन जाता है, और परमात्मा की याद और सेवा में बिजी रहता है तो भी विजयी बन जाता है।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने दृष्टि और वृत्ति के परिवर्तन द्वारा कैसे हम संपूर्ण पवित्रता को जीवन में धारण करें, उसकी यथार्थ विधि को जाना। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि पुरुषार्थी अर्थात पुरुष बनकर रथ को चलाने वाले, इस अधिकारीपन की स्मृति से सर्व कमजोरियां स्वतः ही समाप्त हो जाएंगी। परमात्मा ने कहा कि हमें सदा सभी को आत्मिक दृष्टि से देखना है, इससे आत्म अभिमानी स्थिति स्वतः बन जाएगी। परमात्मा ने कहा कि हमें अपने अलबेलेपन के संस्कारों को दृढ़ संकल्प से परिवर्तन करके सदा श्रेष्ठ कर्म करने हैं। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार। दृष्टि तथा वृत्ति परिवर्तन के लिए दिव्य नेत्र से देखो। नारी शरीरधारी आत्मा को शक्ति रूप, जगत माता के रूप में देखना। बहन भाई के संबंध में भी कभी-कभी वृत्ति और दृष्टि चंचल हो जाती है। अपनी अपनी कमजोरियों को सच्चाई से स्पष्ट किया तो उस सच्चाई के मार्क्स मिल जाएंगे। कुछ भी सहन करना पड़े, सामना करना पड़े, लेकिन श्रेष्ठ कर्म करना है और श्रेष्ठ बनना है। पुरुषार्थी शब्द के अर्थ स्वरूप में स्थित हो जाओ तो सर्व कमजोरियों से सहज पार हो जाएंगे।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।